भूमिहार 142, यादव 165, कुर्मी 24, ब्राह्मण 126, राजपूत एक सौ उनहत्तर। नहीं बुझे, ये बिहार में जातियों का नया कोड है। बिहार में जातियां अब एक खास कोड से पहचानी जाएंगी। जाति आधारित गणना के लिए राज्य सरकार ने सभी जातियों के लिए नंबर निर्धारित कर दिए हैं, लेकिन इस पर विवाद भी शुरू हो गया है। आरोप लग रहे हैं कि कुछ जातियों को कमजोर करने की कोशिश हो रही है। इसके साथ ही सवाल है कि कहीं ये सिर्फ पॉलिटिकल स्टंट तो नहीं। इन सभी सवालों के जवाब तलाशने हाजिर है आपका बिहारी पत्रकार, नाम है मोहन कुमार। इन्ने उन्ने का नहीं, यहाँ होगा ओनली बिहार। आगे बढ़ने से पहले एक अपील, अगर आप आरोप प्रत्यारोप से परे ठोस विमर्श वाली खबरें और वीडियो देखना चाहते हैं तो क्विंट का मेंबर बनिए। कैसे? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक कीजिए। बिहार में जातिगत जनगणना के लिए 214 जातियों की पहचान की गई है। सभी को एक खास कोड नंबर दिया गया है और जो इसके दायरे से बाहर हैं उनके लिए खास तौर पर कॉमन कोड 215 रखा गया है। यानी अब जातियों की पहचान उनके कोड संख्या के जरिए होगी। अब कोड से ही पता चल जाएगा कि कौन किस जाति का है। सरकार का कहना है कि इसके जरिए वह जातियों के वास्तविक आंकड़े पता कर रही है। इसके आंकड़े बजट और योजनाएं तैयार करने में सहायक होंगे, जिससे विकास को और गति मिलेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार खुद इसे लोगों की तरक्की और आर्थिक विकास के लिए जरूरी मानते हैं। उनका कहना है कि इससे सभी जाति धर्म के लोगों की स्थिति अच्छी होगी और तभी राज्य आगे बढ़ेगा। लेकिन क्या ऐसा होगा? Quint Hindi से बातचीत में A N Sinha institute of social studies Patna के पूर्व निदेशक प्रोफेसर डी एम दिवाकर कहते हैं कि अभी तक 2021 का जनगणना नहीं हुआ है। ऐसे में बिहार की डेवलपमेंट और प्लानिंग में ये आंकड़े महत्वपूर्ण हो सकते हैं। यहाँ एक सवाल और उठता है कि क्या विकास जातियों के आधार पर ही होना चाहिए? जिन जातियों को आरक्षण नहीं प्राप्त है, क्या उनमें गरीब और वंचित नहीं हैं? इस सवाल के जवाब में प्रोफेसर डी एम दिवाकर कहते हैं कि जातिगत जनगणना के बिना भी लोगों का विकास किया जा सकता है, लेकिन जो आज भी सबसे निचले पायदान पर खड़े हैं उनके लिए अगर अलग से आंकड़े नहीं होंगे तो उनका विकास कैसे होगा? इसको वो इस तरह से समझाते हैं, बिहार में पमरिया जाति है, लेकिन उसके बारे में कोई पुख्ता आंकड़े नहीं हैं। ऐसे में उनके उद्धार की बात कैसे होगी? इस तरह डोम मुसहर हैं, इनके भी अनुमानित आंकड़े ही हैं। ऐसे में उनका विकास कैसे होगा? उसके लिए टारगेटेड प्लान कैसे बनाया जाएगा? वहीं वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी कहते हैं कि इस देश में जो पिछड़ेपन का पैमाना तय किया गया है वो अवैज्ञानिक है। उत्थान गरीबों का होना चाहिए, चाहे वो किसी भी जाति के हों। सर्वे इस बात का करना चाहिए कि आरक्षण का लाभ किसको और कितना मिला। जिनको लाभ मिला क्या सचमुच में उनका उत्थान हुआ या अभी भी वो पीछे ही हैं। इस पर काम न करके ये उल्टी गिनती की जा रही है और उल्टा काम किया जा रहा है। प्रवीण बागी का मानना है कि इससे कोई बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होने वाला है। उपजातियों को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं। सरकार पर आरोप लग रहे हैं कि जातियों के संख्या बल को कम करने की कोशिश की जा रही है।
इसको ऐसे समझा जा सकता है, यादव का कोड एक सौ पैंसठ है, इसके अंदर ग्वाला, अहीर, गोरा, घासी, मेहर, सदगोप, लक्ष्मी नारायण गोला आएंगे। वहीं कुर्मी का कोड 24 है। कुछ लोग कुर्मी में धनुक और सैंथवार को भी जोड़ते हैं। उनका कहना है कि जब यादव में सारी उपजातियां जोड़ दी गई हैं तो फिर ऐसा कुर्मी से जुड़ी जातियों के साथ भी किया जा सकता था, लेकिन सरकार ने इसकी अलग कोडिंग की है। धानुक का कोड इक्यानवे है जबकि सैंथवार का एक सौ बिरानवे। वैश्य जाति के साथ भी यही बात है। इसकी 50 से अधिक उपजातियां बताई जाती हैं जिन्हें अलग-अलग जाति माना गया है। जाहिर है जब इनकी गिनती अलग-अलग होगी तो इनकी संख्या में स्वाभाविक तौर पर कमी आ जाएगी, इसलिए उन्हें भी प्रभाव कम होने का खतरा सता रहा है। वहीं मैथिल, कान्यकुब्ज और अन्य ब्राह्मणों की उपश्रेणियों को ब्राह्मण नामक एक सामाजिक इकाई में मिला दिया गया है, जिसका जाति कोड 126 होगा। इसकी उपश्रेणियों की कोई अलग गणना नहीं की जाएगी। किन्नर यानी ट्रांसजेंडर का कोड 22 है, लेकिन इसको लेकर भी विरोध हो रहा है। कहा जा रहा है कि क्या लिंग के आधार पर किसी की जाति तय की जा सकती है? क्या पुरुष या महिला को जाति के रूप में माना जा सकता है? इसी तरह ट्रांसजेंडर को जाति के रूप में कैसे माना जा सकता है? ट्रांसजेंडर समुदाय के लोग किसी भी जाति के हो सकते हैं। बहरहाल इन सवालों के बीच एक और सवाल है कि क्या इसके पीछे कोई राजनीतिक मकसद भी है? दरअसल बिहार और देश की राजनीति में जाति फैक्टर हावी रहा है। बीजेपी, आरजेडी से लेकर जेडीयू सहित तमाम पार्टियों की नज़र अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी पर रहती है। 1990 में जब मंडल कमीशन की सिफारिश लागू की गई, तब उस समय 1931 की जनगणना के अनुसार देश में ओबीसी की जनसंख्या बावन फीसदी होने का अनुमान लगाया गया था। अब कहा जा रहा है कि उनका दायरा बढ़ा है और इसका सही पता जनगणना से ही लग पाएगा। चूंकि उन्नीस सौ इक्यावन से जनगणना में केवल एससी एसटी का आंकड़ा ही प्रकाशित हो रहा है, ऐसे में ओबीसी और अन्य जातियों का आंकड़ा नहीं उपलब्ध है। ऐसे में अगर ओबीसी की आबादी बढ़ती है तो आरक्षण की 50 फीसदी की सीमा टूट सकती है और इसका फायदा उन्हें ही होगा जो जाति आधारित गणना के हिमायती हैं। यही वजह है कि जानकार ओबीसी का वोट बैंक पुख्ता करने के लिए इसे नीतीश कुमार का मास्टर स्ट्रोक मान रहे हैं। अब जरा चुनौतियों की भी बात कर लेते हैं। बिहार से पहले केंद्र की यूपीए सरकार ने 2011 में सामाजिक आर्थिक सर्वे के साथ जातिगत जनगणना करवाई थी। साल 2016 में एसईसीसी के सभी आंकड़े प्रकाशित हुए, लेकिन जातिगत आंकड़े प्रकाशित नहीं हुए। इसके बाद कर्नाटक में साल 2014 में तत्कालीन मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने जाति आधारित जनगणना कराने का फैसला किया। 2017 में कंठराज समिति ने सरकार को रिपोर्ट सौंपी, लेकिन उसे भी जारी नहीं किया गया।
ऐसे में सवाल है कि क्या जनगणना के बाद बिहार सरकार जातियों का डेटा जारी करेगी? प्रोफेसर डीएम दिवाकर जोर देकर कहते हैं कि इसके लिए राजनीतिक इच्छा शक्ति बहुत जरूरी है। अगर राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं होगी तो ये पूरी कवायद आइडेंटिटी पॉलिटिक्स में कन्वर्ट हो जाएगी। बहरहाल 15 अप्रैल से बिहार में जातिगत जनगणना का दूसरा चरण शुरू होने जा रहा है, जो 15 मई तक चलेगा। राज्य सरकार ने इस काम के लिए 500 करोड़ के फंड का प्रावधान किया है। गणना में कुल 17 सवाल पूछे जाएंगे। जाति धर्म के अलावा नौकरी पेशा, आर्थिक स्थिति सहित शिक्षा, जमीन की जानकारी भी जुटाई जाएगी। बिहार में काबा कार्यक्रम में इस हफ्ते बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नए वीडियो की तुरंत जानकारी के लिए घंटी बजाइए।